हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे हिंदी साहित्य का सरल इतिहास के अंतर्गत प्रेमाश्रयी शाखा या सूफ़ी काव्यधारा के अंतर्गत। और इस लेक्चर में हम जो प्रेमाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि हैं उनकी रचनाओं और उन रचनाओं की विषय वस्तु को अच्छे से पढ़ने की कोशिश करेंगे और परीक्षा के दृष्टिकोण से उन महत्वपूर्ण पॉइंट्स को भी रेखांकित करेंगे जो कि आपके लिए लाभदायक साबित हो सकें। तो चलते हैं, बात करते हैं सीधे कि प्रेमाश्रयी शाखा या सूफ़ी काव्यधारा क्या है। इससे पहले हमने जब निर्गुण काव्यधारा पर विचार किया था तो उसमें हमने ज्ञानाश्रयी शाखा और प्रेमाश्रयी शाखा के बारे में थोड़ी सी चर्चा की थी, लेकिन यहाँ पर हम विस्तार से बातचीत करेंगे। प्रेमाश्रयी शाखा या सूफ़ी काव्यधारा की बात करें तो ऐतिहासिक या कल्पित व्यक्तियों के साथ किसी राजकुमारी, श्रेष्ठ पुत्री, गणिका या अप्सरा की प्रेम कथा की परंपरा प्राचीन रही है, जो कि बाद में इस काव्यधारा की विषय वस्तु के रूप में आई। उसकी एक परंपरा पर हम जब बातचीत कर रहे हैं कि प्रेम कथा की परंपरा प्राचीन रही है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कालिदास ने मेघदूत में उदयन कथा कोविद यानी कि उदयन की कहानी कहने में पटु जनों का उल्लेख किया है। सोलहवीं सदी के बनारसी दास ने अर्धकथा अर्ध कथानक में लिखा है कि वे मधुमालती और मृगावत पढ़ते थे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से। पहला तो है कि अर्धकथा, कई बार इसको अर्धकथा बुक्स में लिखा रहता है और कई जगह अर्धकथानक के रूप में इसको भी जाना जाता है। तो ध्यान में रखिए, अर्धकथानक जो कि बनारसी दास जैन द्वारा लिखा गया है, यहाँ पर इनका पूरा नाम नहीं लिखा है और सोलहवीं सदी के आसपास की ये बात है। और बनारसी दास ने अपनी आत्मकथा अर्धकथानक में लिखा है कि वे मधुमालती और मृगावत पढ़ते थे। तो हो सकता है कि बदलते हुए पैटर्न में आपसे यह सवाल पूछ लिया जाए कि अर्धकथानक में किन दो रचनाओं का उल्लेख किया गया है, जिसमें सही जवाब होगा मधुमालती और मृगावत। यहाँ पर ध्यान रखिए कि padmavat की बात नहीं कही गई है। तो बनारसी दास जैन ने अर्धकथानक में मधुमालती और मृगावत का वर्णन किया है कि उसको पढ़ते थे। ये सूफी नहीं शुद्ध लौकिक प्रेम काव्य थे, यानी कि जो मधुमालती हैं, मृगावत हैं, ये सब सूफी नहीं बल्कि शुद्ध लौकिक प्रेम काव्य पर आधारित रचनाएं हैं। एक ही कहानी को आधार बनाकर मध्यकाल में अनेक रचनाकारों ने काव्य लिखे हैं, यानी कि सूफी काव्य परंपरा के अंतर्गत एक ही कहानी, एक ही टाइप की कहानी को आधार बनाकर अनेक रचनाएं की गई हैं, जिसे कि आप देख रहे होंगे। शुरू में ही मैंने बताया कि उन रचनाओं की जो विषय वस्तु रही है वो ऐतिहासिक या कल्पित व्यक्तियों के साथ साथ किसी राजकुमारी, श्रेष्ठ पुत्री, गणिका, अप्सरा की प्रेम कथा मुख्य रूप से उसकी विषय वस्तु के रूप में रही है। अनेक सूफी कवियों ने यह लिख दिया है कि आदि अंत जस कथा रही या पुण्य हम खोली अर्थ सब कहा।
तो ये जो पंक्ति है सूफी कवियों से संबंधित है और उन्होंने स्वीकार किया है कि आदि अंत जस कथा रही या पुण्य हम खोली अर्थ सब कहा। इससे स्पष्ट होता है कि ये कथाएँ पहले से प्रचलित थीं। अनुमानतः जैन मतावलंबी रचनाकारों ने आदिकाल में भविष्यत कहा जैसी रचनाएँ की हैं, वे भी लोक प्रचलित कथाओं पर आधारित हैं। तो जैसे हमने यहाँ पर भविष्यत कहा नाम लिया, आपके दिमाग में तुरंत छप गया होगा कि ये धनपाल द्वारा लिखी गई रचना है जो कि आदिकाल से संबंधित है और उसमें भी लोक प्रचलित कथाओं का आधार लिया गया है। खासतौर से वणिक समाज को इसमें जगह दी गई है। तो जो ये सूफी काव्यधारा में विषय वस्तु अपनाई गई है कवियों द्वारा, उसकी एक परंपरा रही है जिसको कि जोड़ा जा रहा है आदिकाल की कुछ प्रमुख रचनाओं से, खासतौर से जैन मतावलंबी रचनाकारों से। आगे बात करते हैं, अगला जो पॉइंट है कि जैसे सूफी कवियों ने उन्हें, जैसे सूफी कवियों ने उन्हें सूफी ढांचे में बांधा, वैसे जैन मतावलंबी कवियों ने उन्हें जैन धर्म के ढांचे में प्रस्तुत किया होगा। ऐसे ही, ऐसा ही राम कथा और कृष्ण कथा के साथ भी हुआ है। यानी कि यहाँ पर जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है विश्वनाथ त्रिपाठी द्वारा कि जैसे सूफी कवियों ने उन्हें सूफी ढांचे में बांधा, माने कि जो लोग प्रचलित कथाएँ आ रही थीं, लौकिक काव्य की जो विषय वस्तु बनी, वैसे ही जैन मतावलंबियों कवियों ने उन्हें जैन धर्म के ढांचे में प्रस्तुत किया होगा। और ठीक ऐसे ही जो राम कथा या कृष्ण कथा पर आधारित रचनाएँ हुई हैं, वे भी ऐसे ही आगे लिखी गई। लौकिक प्रेम कथाओं की परंपरा भी सूफी काव्य के समानांतर चलती रही है। ईश्वर दास की सत्यवती कथा को इसी परंपरा में माना जाना चाहिए। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि सत्यवती कथा किसकी रचना है या फिर किस काव्यधारा से संबंधित है, तो ईश्वरी ईश्वरदास जो सत्यवती कथा के लेखक हैं, और इस ये क्या है, लौकिक प्रेम कथाओं की परंपरा के अंतर्गत आती है, जो कि सूफी काव्यधारा के समानांतर चल रही थी। आगे बात करें तो कुशल लाभ का ढोला मारूरा दूहा, जो कि सोलहवीं शती के आसपास का है, जिसमें ढोला और मारवाड़ी की प्रेम कथा चित्रित है, प्रसिद्ध प्रेम आख्यानक है। ठीक है, इसीलिए इस सूफी काव्यधारा को हम प्रेमाश्रयी शाखा या फिर प्रेमाख्यानक काव्य भी कहते हैं। कुशल लाभ की ही दूसरी रचना है जिसका नाम है माधवानल काम कामकंदला। ठीक है, तो कुशल लाभ की एक रचना यहाँ पर ढोला मारूरा दोहा है, दूसरी जो रचना है उसका नाम है माधवानल कामकंदला। तो इन दोनों रचनाओं को ध्यान में रखिए। माधवानल कामकंदला की प्रेम कथा पर पंद्रह में आलम ने भी काव्य रचना की है, इसलिए कई बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि माधव कामंद कला के रचयिता कौन है, तो हो सकता है कि उसमें कुशल लाभ का नाम हो या फिर इनका नाम नहीं रहेगा तो आलम का नाम इसमें रहेगा। ठीक है, वही बोधा आलम ठाकुर जो कि रीतिकाल से संबंधित कवि थे, बाद में उन्होंने माधवानल कामकंदला को भी आधार बनाकर काव्य रचना की है। आगे बात करें तो सारंगा सदा वृक्ष की प्रेम कथा भी अनेक रचनाएं मिलती हैं। जो सारंगा सदा वृक्ष की प्रेम कथा रही है उसको भी आधार बनाकर अनेक रचनाएं लिखी गई हैं। यह कथा गद्य में भी मिलती है। इसी प्रकार किसी अज्ञात कवि ने दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह के पुत्र कुतुबुद्दीन और साहिबा की प्रेम कथा पर कुतुब शतक की रचना की है। क्योंकि यहाँ पर कवि का नाम पता नहीं चल रहा है इसलिए परीक्षा में बहुत नहीं पूछा जाता है, लेकिन हो सकता है कि पूछ लिया जाए कि कुतुब शतक में किसकी किसकी कहानी है, तो कुतुबुद्दीन है और साहिबा की प्रेम कथा का वर्णन किया गया है। कहने का आशय यह है कि सूफी काव्य के साथ साथ शुद्ध लौकिक प्रेम आख्यानों की परंपरा भी चलती रही। सूफी कवियों ने इसी आख्यान परंपरा का उपयोग किया और उसे सूफी सिद्धांतों के ढांचे में इस सफाई से गढ़ा की आ, कथा प्रतीकात्मक हो गई और प्रतीकात्मक प्रतीकात्मकता में दोहरापन होता है, वह प्रस्तुत और अप्रस्तुत दोनों अर्थ देती है। तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जो सूफी काव्य धारा है और जिसमें लौकिक प्रेमाख्यानक लिखे गए, उसकी जो एक खास विशेषता है वो है क्या है, प्रतीकात्मकता। और प्रतीकात्मकता दोहरापन लिए होती है, यानी कि उसके प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों अर्थ होते हैं, क्योंकि उसमें प्रतीकों का सहारा लिया जाता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये प्रतीक क्या है, तो मैंने एक वीडियो बनाया प्रतीक, बिंब, कल्पना, इन सबको आधार बनाकर उसको व्हाइट बोर्ड पर समझाने की कोशिश की है। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको ये वीडियो मिल जाएगी, तो समय निकाल कर आप जरूर देखिए। अगर बात करें सूफी काव्यधारा में सबसे पहले जो कवि हैं उनका नाम है मुल्ला दाऊद। मुल्ला दाऊद सूफी परंपरा के पहले कवि माने जाते हैं। इनकी रचना का नाम है चंदायन। चंदायन का रचना काल तेरह सौ उन्यासी ईस्वी है और ये जो निर्णय लिया गया कि ये तेरह सौ उन्यासी में कैसे हुई, बरिस सात से हुई इक्यासी तिन्नी जहाँ कवि सरसेव भासी। इसके आधार पर यह अनुमान लगाया है कि इसकी रचना तेरह सौ उन्यासी ईस्वी के आसपास में हुई होगी। तो परीक्षा में मुल्ला दाऊद से संबंधित प्रश्न आते हैं। चंदायन उनकी रचना है और चंदायन का प्रकाशन तेरह सौ उन्यासी ईस्वी में हुआ था। आगे बात करें तो मुल्ला दाऊद रायबरेली जिले के डलमऊ के थे, वहीं उन्होंने चंदायन की रचना की। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके लिए, क्योंकि अमेठी के आसपास में मलिक मोहम्मद jayasi का जन्म हुआ था और रायबरेली में चंद मुल्ला दाऊद का जन्म हुआ था और रायबरेली के डलमऊ एक स्थान है, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था, वहाँ से संबंध था और उन्होंने डलमऊ में ही चंदायन की रचना की। यह काव्य बहुत ही लोकप्रिय एवं सम्मानित था, यानी कि जो चंदायन है। दिल्ली में मखदूम शेख की तकीउद्दीन रब्बानी जन समाज के बीच इसका पाठ किया करते थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से कि चंदायन का पाठ कौन किया करते थे? मखदूम शेख तकीउद्दीन रब्बानी, जो कि जैसे रामचरितमानस का पाठ होता है वैसे ही वो चंदायन का पाठ किया करते थे। चंदायन पूर्व भारत में प्रचलित लोरिक, उसकी पत्नी मैना और उसकी विवाहिता प्रेमिका चंदा की प्रेम कथाओं पर आधारित है। अब आप यहाँ पर देखिए कि जो चंदायन की विषय वस्तु है वो भारत में प्रचलित लोरिक, उसकी पत्नी मैना और विवाहिता प्रेमिका चंदा की प्रेम कथा पर आधारित है, इसका वर्णन किया गया है इसमें। तो आप देख रहे हैं पात्रों का नाम रखिए याद, लोरिक, मैना और चंदा। त्रिकोण प्रेम यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा है। बीच बीच में चंदा को इस काव्य में भी padmavat की भांति अलौकिक सत्ता का प्रतीक बनाया गया है। तो आगे जब हम padmavat पर बात करेंगे तो और बातें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चंदायन की भाषा पर बात करें तो चंदायन की भाषा परिष्कृत अवधि है, जिससे लगता है कि चौदहवीं सदी तक अवधि काव्य भाषा के रूप में परिष्कृत और प्रतिष्ठित हो चली थी। यानी कि परिष्कृत अवधि, कई बार सवाल पूछा जाता है कि रामचरितमानस की अवधि और padmavat की अवधि में क्या अंतर है, तो अंतर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो रामचरितमानस की अवधि है वो तत्सम प्रधान है, परिनिष्ठित है, परिष्कृत है, जबकि पद्मा padmavat की जो अवधि है वो ठेठ ग्रामीण है, ठीक है ना। तो ये आप देख रहे हैं कि चंदायन की अवधि क्या है, परिष्कृत है। दूसरे लेखक के बारे में बात करें, कवि के बारे में, तो उनका नाम है kutuban. जिन kutuban ने मृगावत की रचना 909 हिजरी अर्थात 1503 ईस्वी में की थी। यानी कि kutuban ने मृगावत की रचना 909 हिजरी अर्थात 1503 चार में की थी, 1503 ही आप ध्यान में रखिए। सूफी कवि काव्य में आप देखेंगे एक चीज़ बार बार आती है, वो है हिजरी संवत, ठीक है। तो हो सकता है कि परीक्षा में आपसे पूछ लिया जाए कि 909 हिजरी संवत में किसका प्रकाशन हुआ था, तो वो है मृगावत का। और kutuban सोहरावर्दी पंथ के से संबंधित थे। रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ये जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रित थे। तो ध्यान में रखिए कि जो kutuban है वो किसके समकालीन थे, ये जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रयदाता के रूप में थे और वहाँ पर वो रहा करते थे, यानी कि उनके समकालीन थे। मृगावत में नायक मृगी रूपी नायिका पर मोहित हो जाता है और उसकी खोज में निकल पड़ता है। अंत में शिकार खेलते समय सिंह के द्वारा मारा जाता है। तो ये मृगावत की कहानी है कि नायक मृगी रूपी नायिका पर मोहित हो जाता है और उसकी खोज में निकलता है और शिकार खेलते समय सिंह के द्वारा मारा जाता है। हो सकता है कि कई बार परीक्षा में ये स्टोरी आपको बता दी जाए और पूछा जाए कि किस रचना के लिए है, तो ध्यान में रखिए ये है मृगावत के लिए। यह रचना अनेक कथानक रूढ़ियों से युक्त है। इसकी भाषा प्रवाहमयी है, मतलब उसमें प्रवाह है वो उसको जब आप पढ़ेंगे तो उसमें एक गति आपको दिखाई पड़ेगी। तीसरे कवि के बारे में बातचीत करें तो उनका नाम है मलिक मोहम्मद jayasi, जिससे कि आप पहले से ही परिचित हुए होंगे। लगभग ये दसवीं बारहवीं से ही बच्चों को पढ़ने के लिए पाठ्यक्रम में मिल जाते हैं और बीए में भी रहते हैं, एमए में भी रहते हैं। साथ में आपको यूजीसी नेट के सिलेबस में भी मलिक मोहम्मद jayasi को रखा गया है। उनका एक खास जो खंड है नागमती वियोग खंड, उसको पढ़ना पड़ता है। ठीक है, तो हिंदी में सूफी काव्य परंपरा के श्रेष्ठ कवि मलिक मोहम्मद jayasi हैं। ये अमेठी के निकट जायस के रहने वाले थे, इसीलिए इन्हें jayasi कहा जाता है। आप अब समझ गए होंगे कि मलिक मोहम्मद jayasi को jayasi क्यों कहा जाता है, क्योंकि जन्म इनका हुआ था अमेठी के पास और वहाँ एक जगह है जायस, इसीलिए इसको jayasi के नाम से पुकारा जाने लगा। आप वो देखेंगे इनके अलावा जैसे फिराक गोरखपुरी, ठीक है, फला मुरादाबादी, फला इलाहाबादी, फला गाजीपुरी, इस तरीके से नाम आपको दिखाई पड़े होंगे। तो वैसे ही जायस के रहने वाले थे, तो इनको jayasi नाम से पुकारा जाने लगा। रामचंद्र शुक्ल ने इनके बारे में लिखा है कि jayasi अपने समय के सिद्ध फकीरों में गिने जाते थे। अमी-, अमेठी के राजघराने में इनका बहुत मान था, सम्मान था। इनकी तीन रचनाएं उपलब्ध हैं, अखरावट, आखिरी कलाम और padmavat. तो क्रम से आप देख रहे हैं कि अखरावट आखिरी कलाम के बाद है padmavat, तीसरे नंबर पर इनकी रचना है। और जो कुछ आज jayasi के, अ, बारे में हम जानते हैं वो padmavat की वजह से ही जानते हैं। कहते हैं कि एक इनकी नई रचना है कन्हावत, हालांकि इसकी प्रामाणिकता को लेकर संदेह है, लेकिन कई बार परीक्षाओं में पूछ लिया गया है कि कन्हावत किसकी रचना है, तो उसमें ऑप्शन में आपको jayasi का नाम मिल जाता है। तो ध्यान में रखिए, आप चार रचनाओं को ध्यान में रखिए, अखरावट, आखिरी कलाम, padmavat और कन्हावत। इनके विषय वस्तु पर बात करें तो अखरावट में देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर सैद्धांतिक बातें कही गई हैं। परीक्षा के दृष्टिकोण से ये आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अखरावट में किस चीज़ का वर्णन किया गया है, देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर सैद्धांतिक बातें कही गई हैं। जब भी देवनागरी से संबंधित कोई बात आए तो आपके दिमाग में अखरावट रचना आनी चाहिए। आखिरी कलाम की बात करें तो आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन है। कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि मलिक मोहम्मद jayasi के किस रचना में कयामत का वर्णन किया गया है, तो उसका सही जवाब है आखिरी कलाम। अगर हम मलिक मोहम्मद jayasi के यश और कीर्ति की बात करें तो उसका जो आधार है वो है padmavat, मतलब कि कवि के यश का आधार है padmavat. आखिरी कलाम और अखरावट तो हमने देखा, लेकिन padmavat से ही मलिक मोहम्मद jayasi jayasi बने। इसकी रचना कवि ने 1520 यानी कि 927 हिजरी के आसपास की थी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। जैसा कि मैंने बताया कि सूफी रचनाएं आप जब पढ़ेंगे तो उसमें हिजरी से संबंधित कुछ बातें आती हैं, तो आपको ध्यान में रखना है कि मृगावत कब कि, कितने हिजरी में लिखी गई थी, या फिर padmavat को एकदम से आप ध्यान में रखिए 927 हिजरी के आसपास में यह रचना की गई थी। उसको अगर ईस्वी में कन्वर्ट करेंगे तो 1520 ईस्वी माना जाता है। कई किताबों में 1540 ईस्वी भी लिखा रहता है, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 1520 927 हिजरी के बराबर है। आगे लिखा गया है कि कुछ लोग 27 को सैंतालीस पढ़कर इसका रचनाकाल पंद्रह मानने के पक्ष में है। padmavat की पीर की व्यंजना करने वाला विशद प्रबंध काव्य है। कई बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि प्रेम की पीर की व्यंजना किस कवि में पाई जाती है, तो उसका सही जवाब है मलिक मोहम्मद jayasi. और यहाँ padmavat रचनाओं की बात करें तो padmavat है प्रेम की पीर की व्यंजना को अभिव्यक्त करने वाला एक विशद प्रबंध काव्य। यहाँ पर आप ध्यान रखिए, महाकाव्य नहीं बल्कि प्रबंध काव्य को ही महाकाव्य कई बार कहा जाता है। और परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि padmavat किस टाइप का काव्य है, प्रबंध काव्य है, खंड काव्य है, क्या है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख लिए होंगे कि प्रबंध काव्य है। आगे बात करें इसकी शैली पर, तो यह दोहे चौपाइयों में निबद्ध मसनवी शैली में लिखा गया है। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, कई बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि दोहे और चौपाई में padmavat लिखा गया है और किस शैली में लिखा गया है। शैली का नाम है मसनवी शैली, जिसमें कवि ने अल्लाह, हजरत मोहम्मद, उनके चार मित्रों शाह वक्त, शेरशाह सूरी और समसामयिक गुरुओं एवं पीरों की वंदना की है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए है कि मसनवी शैली में लिखा गया है padmavat और उसमें मलिक मोहम्मद jayasi ने किसकी किसकी वंदना की है। तो आप ध्यान में रखिए, अल्लाह की, हजरत मोहम्मद, उनके चार मित्रों की, शाह वक्त की, शेरशाह सूरी, क्योंकि मलिक मोहम्मद jayasi शेरशाह सूरी के समकालीन कवि थे। कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है और आगे भी पूछा जा सकता है, इसलिए आप एकदम से ध्यान में रखिए। शेरशाह सूरी और समसामयिक जो उस समय के गुरु थे, पीर थे, उन सब की इन्होंने वंदना की है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी, इसको आप ध्यान में रखिए। padmavat की काव्य भूमिका विशद एवं उदात्त है। कवि ने प्रारंभ में ही प्रकट कर दिया है कि जीवन और जगत को देखने वाली उनकी दृष्टि व्यापक और परस्पर विरोध को आंकने वाली है। क्लियर कर दिया कि उनके लिखने का उद्देश्य क्या है। कवि अल्लाह को इस विविधतामय सृष्टि का कर्ता का है, विविध प्राणियों, वस्तुओं, स्थितियों का परिगणन करता है, फिर उनमें परस्पर विरोध देखता है। और कुछ खास पंक्तियाँ इसमें कि किन्हेसी नाग मुखई विषबसा, किन्हेसी मंत्र हर जेहि डसा, किन्हेसी अमीय जियन जेहि पाए, किन्हेसी विष जो मिचु तेहि खाए, किन्हेसी अखी मीठी रस भरी, किन्हेसी करई बेली बहु फरी। तो एक तरीके से जो ऊपर बताया गया कि मलिक मोहम्मद jayasi ने अल्लाह को इस विविधतामय सृष्टि का कर्ता कहा है, विविध प्राणियों, वस्तुओं, स्थितियों का परिगणन करता कहा है, फिर उनमें परस्पर वो अंतर्विरोध भी देखते हैं।
आगे बात करें तो उपयुक्त पंक्तियों में jayasi वस्तुओं का परस्पर विरोध दिखा रहे हैं, जैसा कि मैं अभी बताया, उनकी दृष्टि सामाजिक विषमता की ओर भी जाती है। किन्हे सी कोई भिखारी कहीं धनी, किन्हे सी संपत्ति विपत्ति पुन धनी, काहू भोग भुगति सुख सारा, कहाँ काहू भूख भवन दुखारा। jayasi इन सबको अल्लाह का किया हुआ मानते हैं। padmavat की कथा चित्तौड़ के शासक रतन सेन और सिंघल देश की राजकन्या पद्मिनी की प्रेम कहानी पर आधारित है। ये padmavat की विषय वस्तु है। इसमें कवि ने कौशल पूर्वक कल्पना एवं ऐतिहासिकता का मिश्रण कर दिया है। तो पहले आपको ध्यान में रखना है कि इसकी विषय वस्तु चित्तौड़ के शासक रतन सेन और सिंघल देश की राजकन्या पद्मिनी की प्रेम कहानी पर है। दूसरा इसमें है कि कल्पना एवं ऐतिहासिकता का मिश्रण किया गया है। तीसरी इसमें खास विशेषता रही है कि इसमें अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण और विजय की ऐतिहासिक घटना है। चौथा है कि रतन सेन अपनी विवाहित पत्नी नागमती को छोड़कर पद्मिनी की खोज में योगी बनकर निकल पड़ता है। पद्मिनी से उसका विवाह हो जाता है। कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि रतन सेन कौन सा वेश धारण करता है, तो यहाँ पर योगी बनकर वो निकलता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। आगे बातचीत करें तो इसमें राघव चेतन नामक पंडित पद्मिनी के रूप की प्रशंसा अलाउद्दीन से करता है। अलाउद्दीन छल से रतन सेन को पकड़कर दिल्ली ले जाता है। तो यहाँ पर नया पात्र है राघव चेतन, जो कि पंडित है और पद्मिनी के रूप की प्रशंसा करता है और अलाउद्दीन के मन में एक भाव जागृत होता है। गोरा बादल वीरतापूर्वक रतन सेन को छुड़ा लेते हैं। तो यहाँ पर गोरा बादल दो वीर पात्रों के बारे में चर्चा की गई है। बाद में रतन सेन एक अन्य राजा देवपाल से लड़ाई में मारा जाता है। तो यहाँ पर देवपाल भी एक पात्र इसमें शामिल है। आगे बात करते हैं, पद्मिनी और नागमती राजा के शव को लेकर सती हो जाती हैं। अलाउद्दीन जब चित्तौड़ पहुंचता है तो उसे उनकी राख मिलती है। jayasi ने इस प्रेम कथा को आधिकारिक एवं आनुषंगिक कथाओं के ताने बाने में बहुत जतन से बांधा है। padmavat आद्यंत मानुष प्रेम अथवा अर्थात मानवीय प्रेम की महिमा व्यंजित करता है। हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए कि मानुष प्रेम के लिए किस प्रबंध काव्य को जाना जाता है, तो सही जवाब होगा padmavat. हीरामन जो सुख है, यानी कि padmavat में आप देखेंगे कि हीरामन तोता है और वो कहता भी है कि मानुष प्रेम भयो बैकुंठी, नाही त का छार भर मुठी। ठीक है ना। तो यहाँ पर हीरामन सुख को भी ध्यान में रखना है। और जो प्रेमाश्रयी शाखा की खास विशेषता रही है या फिर padmavat की खास विशेषता रही है कि मानुष प्रेम भयो वैकुंठी, नहीं तो का छार भर मुठी। और आप देखेंगे अंत में, रचना के अंत में कि वह छार भरी मुट्ठी भी फिर आती है। अलाउद्दीन पद्मिनी के सती होने के बाद चित्तौड़ पहुंचता है तो यह राख ही मिलती है। छार उठाई लिन्नी एक मुट्ठी, दिन उठाई पृथ्वी झूठी। कई बार ये जो पंक्तियाँ हैं परीक्षाओं में आ जाती हैं, तो इनको भी ध्यान में रखना है। कवि ने कौशल से यह मार्मिक व्यंजना की है कि जो पद्मिनी रतनसेन के लिए पारस रूप है, वही अलाउद्दीन जैसे के लिए मुट्ठी भर धूल है। मध्यकालीन रोमांचक आख्यानों का कथानक प्रायः बिखर जाता है, किंतु padmavat का कथानक सुगठित है। padmavat में नगर वर्णन, षड ऋतु वर्णन, बारहमासा, नक्शिख वर्णन केवल रूढ़ि पालन के रूप में नहीं मिलता है। उसमें कवि की कल्पना सहृदयता के सहारे मार्मिक एवं करुण करुण दृश्य विधान खड़ा करती हैं। ठीक है, तो दोनों तरफ से इसमें देखने की जरूरत है कि केवल padmavat में नगर वर्णन, ऋत षड ऋतु वर्णन, बारह मासा, नक्शिख वर्णन आदि रूढ़ियों का पालन ही नहीं किया गया, बल्कि उसमें कवि ने अपने कल्पना के माध्यम से सहृदयता के सहारे मार्मिक एवं करुण दृश्य विधान को प्रस्तुत किया है। padmavat में प्रकृति का भी मनुष्य प्रतीकात्मक उपयोग है, किंतु वह अपना स्वतंत्र व्यक्तित्व भी रखती है। jayasi के नक्शिख वर्णन की विशेषता यह है कि वह मांसल होते हुए भी पार्श्विक वृत्तियों को उत्तेजित नहीं करता है, बल्कि एक रहस्य और करुणा के लोक में हमें ले जाता है। padmavat की नागमती के विरह वर्णन का प्रसंग अत्यंत मार्मिक है। उसकी मार्मिकता का आधार मध्यकालीन भारतीय नारी की विवशता है। एक और नारी का विवश और पूर्ण आत्मसमर्पण, तो दूसरी ओर पुरुष द्वारा उसकी उपेक्षा मार्मिकता का दूसरा कारण नागमती को लोक सामान्य भाव भूमि पर स्थित करके उसके विरह का चित्रण करना है। वह रानी है, किंतु उसे जिस रूप में प्रस्तुत किया गया है वह मध्यकालीन सामान्य वर्ग की नारी का रूप है, राजभवन में रहने वाली नारी का नहीं है। और कोटेशन भी है कि पूरव नक्षत्र सिर ऊपर आवा, हौ बिनु ना मंदिर को छावा, बरस मेघा झकोरी झकोरी, मोर दुई नयन चुवई जसी ओरी। padmavat का रचनाकार मौलिक कथा का वर्णन कहीं कहीं इस प्रकार करता है, यानी कि जैसी इस प्रकार करते हैं कि अलौकिक पर परोक्ष सत्ता का अर्थ संकेतित होता है। जैसे मान सरोदक खंड का यह वर्णन है कि सरवर तीर पद्मिनी आई, खोपा छोरी केस मुकलाई, शशिमुख अंग मलयगिरी बासा, नागिन झांपिलिन चौपासा, ओनई घटा परिजग छाहा, शशि के शरण लिन जनुराहा। प्रथम दो पंक्तियों में रूप का वर्णन है और तीसरी पंक्ति में पद्मिनी के लोकोत्तर सौंदर्य का आभास देती है। इसी प्रकार बरौनियों का यह वर्णन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि उन बान्न अस को जो न मारा, बेधि रहा सगरव संसारा। पद्मिनी परम सत्ता का प्रतीक है, रतन सेन साधक का तथा राघव चेतन शैतान का प्रतीक है। कथा लौकिक धरातल पर चलने के कारण साथ साथ लोकोत्तर अर्थ भूमि की अर्थ की भूमि पर भी चलती है।
इसीलिए padmavat को प्रतीकात्मक काव्य भी कहा जाता है। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया जाता है। इसको रूपक काव्य भी कहते हैं। किंतु यह प्रतीकात्मकता सर्वत्र नहीं है और इसमें लौकिक कथा रस व्याघात नहीं करता है। padmavat में हठ योग, कुंडलिनी योग एवं रसायन साधना का पर्याप्त प्रभाव है। वैष्णव निरीहता और अहिंसा का भी इसमें संदेश दिया गया है। हिंदू पौराणिक पात्रों का उल्लेख कहीं-कहीं संस्कारी मानसिकता के अनुकूल नहीं है। इस्लाम के एक संप्रदाय की सूफी साधना तो उसकी रचना की प्रेरणा ही है। इस प्रकार padmavat मध्य देश की अनेक धार्मिक साधनाओं का रूप प्रस्तुत करता है। padmavat विशुद्ध अवधि में रचित काव्य है। इसमें रामचरितमानस की भांति अनेक क्षेत्र की भाषाओं का मेल नहीं है। इसीलिए विशुद्ध अवधि का जो सहज और चलता रूप padmavat में मिलता है वो रामचरितमानस में नहीं मिलता है। इसमें तत्सम शब्दों का इस्तेमाल भी बहुत कम या नहीं के बराबर है। jayasi का प्रिय अलंकार हेतुत्प्रेक्षा अलंकार है। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, इसको आपको ध्यान में रखना है। और पंक्ति है कि पीयूषो कहो संदेशड़ा हे भवरा हे काग, सो धन बिरह जर मुई तेक धुआँ हम लाग। तो हेतु प्रेक्षा अलंकार को आपको ध्यान में रखना है। jayasi के अतिशयोक्ति पूर्ण वर्णनों की विशेषता यह है कि वे वस्तु की अतिरंजना नहीं करते, अतिशयोक्ति द्वारा भाव सत्य का रूप खींचते हैं, इसलिए उनकी अतिशयोक्तियाँ भी मार्मिक होती हैं। अगले कवि पर बातचीत करें तो उनका नाम है मंझन, जिनका समय सोलहवीं सदी के आसपास में माना जाता है। मंझन ने 1545 ईस्वी में मधुमालती की रचना की थी। ये jayasi के परवर्ती थे। मधुमालती में नायक को अप्सराएं उड़ाकर मधुमालती के चित्रसारी में पहुंचा देती हैं और वहीं नायक नायिका को देखता है। इसमें मनोहर और मधुमालती की प्रेम कथा के समानांतर प्रेमा और ताराचंद की भी प्रेम कथा चलती है। तो आप देख रहे हैं कि मधुमालती में दो कथाएँ समानांतर चल रही हैं। एक तरफ मनोहर और मधुमालती की प्रेम कथा है तो दूसरे तरफ प्रेमा और ताराचंद की प्रेम कथा है। इसमें प्रेम का बहुत उच्च आदर्श सामने रखा गया है। सूफी काव्यों में नायक की प्रायः पत्नियां होती हैं, किंतु इसमें मनोहर अपने द्वारा उपकृत प्रेमा से बहन का संबंध स्थापित करता है। इसमें जन्म जन्मांतर के बीच की अखंडता प्रकट की गई है। इस दृष्टि से भारतीय पुनर्जन्मवाद की बात कही गई है। और कई बार परीक्षा में पूछा गया है कि किस सूफी रचना में भारतीय पुनर्जन्मवाद की बात कही गई है, तो उसका सही जवाब है मधुमालती। हालांकि इस्लाम पुनर्जन्म को नहीं मानता है, लोक के वर्णन द्वारा अलौकिक सत्ता का संकेत सभी सूफी सभी सूफी काव्यों के समान इसमें भी पाया जाता है।
मधुमालती के बाद अन्य अगर सूफी रचनाओं के बारे में बातचीत करें तो उसके प्रमुख कवि और काव्य इस प्रकार हैं। उस्मान ने 1613 ईस्वी में चित्रावली की रचना की। शेख नबी ने 1619 ईस्वी में ज्ञानदीप नामक काव्य लिखा। कासिम शाह ने 1731 ईस्वी में हंस जवाहिर नाम से एक रचना लिखी। noor muhammad ने 1744 में इंद्रावती और 1764 में अनुराग बासुरी लिखा था, जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रायः परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगर अनुराग बासुरी की विषय वस्तु पर बातचीत करें तो अनुराग बासुरी में शरीर, जीवात्मा और मनोवृत्तियों को लेकर रूपक बांधा गया है। और noor muhammad की एक खास विशेषता है कि इन्होंने चौपाइयों के बीच दोहे न रखकर बरवे रखे हैं। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कि किस सूफी कवि ने चौपाइयों के बीच दोहे न रखकर बरवे रखने का प्रयास किया है या फिर रखा है, तो उनका नाम है noor muhammad. तो इस तरीके से आज के वीडियो लेक्चर में हमने प्रेमाश्रयी शाखा के अंतर्गत प्रमुख सूफी कवियों और उनकी रचनाओं के ऊपर बातचीत किया और परीक्षा के दृष्टिकोण से उन रचनाओं की विषय वस्तु पर भी हमने विचार किया और उन महत्वपूर्ण पॉइंट्स को हाईलाइट करने की कोशिश की जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है। उम्मीद है कि आज का ये वीडियो लेक्चर आप सभी को पसंद आया होगा। कमेंट्स कर कर जरूर बताइए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।